गोरक बो न्यूज के सर्प्रायो जखे मठकू मंगलम तावर गोलगर गोरकपूर प्रदेश के मुख्य सचीफ दुर्गर संकर मिश्र ने लगनो से वीडियो कॉन्फरेंसिंग के मादिन से प्रदेश के सबी जिलों के अधिकारियों के साथ प्रदानमंत्री किसान सम्मान ने धी योजना की की बैठक किसानों को योजना का लाब दिलवाने के लिए दिये निरदेश गुरक नात मंदिर में ब्रमलीन महंत दुय की स्मृति में संगीत मैं श्री राम कथा बुदवार से वा गुरुवार से सामयी क्विशो पर होगा व्याक्यान योगपुरुष ब्रमलीन महंत दिगिजैनात महराज वा राश्चन ब्रमलीन महंत आवेदनात महराज की पुने महाई यूजना 31 बर नाग्रिकों के द्वारा अपत्ति Wallace धेने का GDA ने कारे किया शुरू जी धी अ उपाध्यक्षु ने कहा कोई भी नाग्रिक GDA में आकर महाई यूजना को देख दे सकता है अपना सुजहा उनकी सुजहा को कमिटी में रखकर संसोधन करके बोर्ड की बैठेक में किया जाएगा पास 12 गंटे के अंदर लूट करने वाले दो अभ्यूकतों को उर्वा थाने की पुलिस ने किया गिरिफतार लूट का 16 सो रुपए, एक मोबाइल, एक जोडी पायल, एक आधार काड, एक लेडिज पर्स किया बरामत पीजा जेल विविन सडकों की चोडी करन का जिनपद में चल रहा है कारिज लादिकारी कृष्णा करुनेश ने दी जानकारी कैंट वस्यापूर थाने की सातिर अपराधियों पर गैंगेस्टर का मुकदमा हुआ पंजिकृत, S.P.C.T. कृष्ण कुमार विश्णोई ने दी जानकारी मंडल खेल विकास एंप्रोसाह समिती की मंडला युक्त रवी कुमार एंजी ने की बैठक सभी विद्यालियों में खेल प्रतियुकता करा कर प्रतिववान के लाडियों को बढ़ावा देने के लिए दिये अधिकारियों को निर्देश जनप्रब ने बिना मांचित्र के बने होटलों की जीडिये करेगा चेकिंग टीम किया जा रहा है गठित करेगा बिना मांचित्र वाले होटलों पर कारिवाई जीडियो पाध एक्षप्रेम रिंजन सिंग ने दी जानकारी रामगर्ताल की तर्ज पर अब राप्ती नदी में भी जल्द चलेगी मोटर चालित बड़ी नाव वदवार से किया जाएगा सिकारा मोटर चालित नाव का ट्रायल लोगों को नौकायन का मिलेगा मौका परेटन को मिलेगा बढ़ावा फरार चल रहे चाली चाला थाने के शातिर अपरादी सुरेश कुमार पर एस एस पी डॉक्टर गौरव ग्रुवर ने पंद्रह हजार का इनाम किया घोसित एस पी नौर्थ मनोज कुमार अवस्ती ने दी जानकारी एस पी ट्रैफिक डॉक्टर महिन रपाल सिंग के ने तो तुमें चलाए गया यतियात कारेयाले से रेलवे बस स्टैंड तक वाहन चिकिंग अभियान जानको कराए गया क्लियर वाहनों की चिकिंग कर अठारा वाहनों का किया गया चालान कहा यतियात पुलिस का नियमित चल रहा है वाहन चिकिंग अभियान जनपत के वैपाली बंधूओं के साथ SSP डॉक्टर गौरफ ग्रोवर ने की बैठक वैपालियों की जानी समस्या कहा वैपालियों की सुरक्षा है हमारी पहली प्रात्मिक्ता उनके समस्याओं का होगा समधान आठ सितंबर से 11 सितंबर तक इस्ट जोन इंटर सेर्ट जोनल बैठमिंटन चैंपियन सिप 2022 प्रतियोगता का होगा आयोजन अपर मुख्य सचिव खेल कोद नोनी सहगल करेंगे प्रतियोगता का उद्गाटन जिला पैठमिंटन संग के सचिव राजित सिर्वासोनी जानकारी दस सुत्रियों मांगों को लेकर उत्तर प्रदेश ग्राम रोजगार सेवक संग के तत्वाधान में मनरेगा करमचाली संग ने जलादिकारी कार्याले पर किया धरना प्रदर्शन सिटी मजिस्ट्रेट अंजिनी कुमार सिंग के माधिम से मुख्यमंत्री को प्रेशित किया ग्यापन मांगों को जल से जल पूरा करने की कीमान और नदियों के जलस्तर में जनपद में लगतार हो रही है बढ़ोत्री जलादिकारी ने कहा नदियों के बढ़ते जलस्तर को देखते हुए बांस गाउव बढ़ल गंज के संबेदन सिल छेट्रों के लोगों को पहुचाए गया रक्षित अस्तान पर 14 बार चौकियों को रखा गया है अलर्ट पर बार से निपटने की है पूरी तयारी